Hello guys, welcome back to our YouTube channel ASE English Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि टेलीफोन से कैसे बातचीत किया जाता है। फ़ोन का ज़माना है और आजकल हम सभी के पास फ़ोन होती है और हम सभी फ़ोन से बहुत बातचीत किया करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम फ़ोन से बात किए जाने वाले बहुत सारे इंग्लिश के सेंटेंसेस सीखेंगे, जिसे सीखकर आप हर किसी को बड़े आसानी से इम्प्रेस कर पाओगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। और इस वीडियो को बिना स्किप करे शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, हमारा सबसे पहला स्लाइड है मेकिंग कांटेक्ट का, जिसमें आप जानेंगे कि किसी को फ़ोन करते ही आप क्या बोलेंगे। किसी को फ़ोन करते ही आप बोल सकते हैं हेलो, गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून। अगर मान लें कि आपका नाम राज है और आप अपना परिचय बताना चाहते हैं तो आप कहेंगे दिस इज़ राज स्पीकिंग. अगर आप किसी राम नाम के व्यक्ति के साथ बात करना चाहते हैं तो आप कहेंगे I would like to speak to Ram, या फिर आप कह सकते हैं I am trying to contact Ram, या फिर आप कह सकते हैं could I speak to Ram please. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है introducing yourself in a work environment. इसमें आप अपने बारे में बताते हुए आप कहाँ से हैं ये भी बता सकते हैं। जैसे आप कह सकते हैं good morning Raj, how can I help you, या फिर आप कह सकते हैं hello this is Raj from Rungta college, या फिर आप कह सकते हैं hello my name is Raj, I am calling from Bhilai. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है asking for the caller's name. अगर आपके पास कहीं से फ़ोन आया है और आप जानना चाहते हैं कि वो कौन है, उनका नाम क्या है, तो आप कहेंगे हु इज़ कॉलिंग प्लीज़, या फिर आप कह सकते हैं can I have your name please. हमारा अगला स्लाइड है सेइंग हु यू वांट. अगर आप कोई अकाउंट डिपार्टमेंट में कोई राम नाम के आदमी से बात करना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं can I have the account department, I would like to speak to Ram, या फिर आप कह सकते हैं could I speak to Ram please.
या फिर आप कह सकते हैं इज़ राम देयर प्लीज़. अगर आप कोई कुत्ता खरीदने चाहते हैं और उसके बारे में आपको पूछना हो तो आप कह सकते हैं I am calling about the dog you have for sale. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है रिस्पॉन्डिंग का, जिसमें आप आपके पास आए हुए कॉल का जवाब देना सीखेंगे। अगर आपके पास कोई कॉल आया हो और आप उन्हें कहना चाहते हैं होल्ड में रहें, तो आप उन्हें कह सकते हैं I will put you through, hold the line please. अगर आपके पास किसी का फ़ोन आया है पर उसे आपसे बात नहीं करनी, आपके घर के किसी और सदस्य से बात करनी है जो कि घर पर नहीं है, तो आप कह सकते हैं I am sorry, ही या शी इज़ नॉट अवेलेबल. यदि आपके पास किसी के लिए फ़ोन आया हो और वह आदमी बिज़ी हो तो आप इस बात को बताने के लिए कहेंगे I am afraid ही या she is busy at the moment. यदि आपके पास किसी का फ़ोन आया है पर जिस व्यक्ति से उसे बात करना है वो व्यक्ति उस जगह पर नहीं है, तो इस बात को बताने के लिए आप कह सकते हैं I am afraid ही या she is away not in at the moment. या फिर अगर वो कोई मीटिंग में हो तो आप इस बात को कह सकते हैं I am afraid ही या she is in a meeting. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है रीज़न फॉर कॉलिंग, जिसमें आप कॉल करने के रीज़न के बारे में बात कर सकते हैं। कॉल करने के रीज़न बताने के लिए आप इन तीन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला, I am ringing to plus reason. दूसरा, I would like to plus reason. तीसरा, I need some information about plus reason. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है लिविंग एंड टेकिंग मैसेज, जिसमें आप मैसेज लेने और छोड़ने की बात करेंगे। अगर आपको कहना हो कि क्या मैं मैसेज छोड़ सकता हूँ, तो आप कहेंगे can I leave a message. या अगर आपको कहना हो क्या मैं मैसेज ले सकता हूँ, तो आप कह सकते हैं can I take a message. और यदि आपको कहना हो क्या आप मैसेज छोड़ना चाहोगे, तो आप कह सकते हैं would you like to leave a message. या फिर अगर आपको कहना हो कि कृपया आप उन्हें बता दें, तो आप कह सकते हैं प्लीज़ टेल हिम या हर। अगर आपको कहना हो कि क्या आप उसे मुझे फ़ोन करने के लिए कह सकते हैं, तो आप कहेंगे कुड यू आस्क हिम या हर टू कॉल मी। और यदि आपको कहना हो कि क्या आप उसे बता सकते हैं कि मैंने कॉल किया था, तो आप कहेंगे कुड यू टेल हिम या हर आई कॉल्ड।
हमारा नेक्स्ट स्लाइड है आस्किंग फॉर रिपीटेशन। इस स्लाइड में हम जानेंगे यदि फ़ोन पर किसी की बात आपको समझ में ना आए या सुनाई ना दे और आप कहना चाहते हैं कि प्लीज़ दोबारा कहिए, या फिर आप कहना चाहते हैं समझ नहीं आया फिर से कहिए, तो इन सब सेंटेंसेस को English में कैसे कहेंगे यह देखेंगे। यदि फ़ोन पर आपको कोई अपना नाम बताए पर आपको उसका नाम समझ ना आए और आप कहना चाहते हैं कि दोबारा बताइए, मैं समझ नहीं पाया या पाई, तो आप इस बात को English में कह सकते हैं I am sorry but I didn't catch your name. इसी तरह से अगर कोई अपना नंबर बताए और आपको समझ ना आए तो आपको नेम के बदले पे नंबर कह देना है, जैसे I am sorry but I didn't catch your number. यदि आपको कहना हो कि माफ़ करना मैंने सुना नहीं, फिर से कहिए, तो इस बात को आप English में कह सकते हैं sorry I didn't hear that. यदि आप कहना चाहते हैं कि क्या आप फिर से कह सकते हैं, तो आप English में कहेंगे could you repeat it please, या फिर इसी बात को आप कह सकते हैं could you say it again, या फिर आप कह सकते हैं I am afraid I didn't understand. यदि आपको कहना हो कि जो भी आपने कहा क्या आप उसका स्पेलिंग बता सकते हैं, तो इस बात को आप कह सकते हैं could you spell that please. या फिर किसी भी चीज़ को दोबारा बुलवाने के लिए आप कह सकते हैं कुड यू स्पीक अप। हमारा नेक्स्ट स्लाइड है asking for the caller's name. इस स्लाइड में आप जानेंगे कि कॉल करने वाले व्यक्ति का नाम आप किस किस तरह से पूछ सकते हैं। कॉल करने वाले व्यक्ति का नाम जानने के लिए आप कह सकते हैं हु इज़ कॉलिंग प्लीज़, या फिर आप कह सकते हैं could I take your name please, या फिर आप कह सकते हैं हेलो कॉलर, कुड या may I have your name please. यहाँ पर आप कुड या मे दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट स्लाइड है इंट्रोड्यूसिंग योरसेल्फ। इस स्लाइड में आप जानेंगे कि आप अपना नाम या आप अपना परिचय कैसे बता सकते हैं। तो आप अपना नाम बताने के लिए कह सकते हैं hello this is Amit calling, या फिर आप कह सकते हैं hello this is Raj from Bhilai, या इस बात को आप इस तरह से भी कह सकते हैं my name is Raj from Bhilai.
हमारा नेक्स्ट स्लाइड है आस्किंग फॉर समवन और समथिंग। अगर आप कहना चाहते हैं कि क्या मैं राज से बात कर सकता हूँ प्लीज़, इस बात को बोलने के लिए आप कुड, मे या कैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। For example, could I speak to Raj please. या फिर अगर आपको कहना हो कि मैं राज से बात करना चाहूँगा तो आप कह सकते हैं I would like to speak to Raj please. या अगर आपको कहना हो कि क्या आप मुझे राज से बात करा सकते हैं तो आप कहेंगे could you put me through to Raj please. अगर आप कहना चाहते हैं कि मैं सिर्फ ये कहने के लिए फ़ोन किया था या मैं सिर्फ वो कहने के लिए फ़ोन किया था, तो इस बात को आप कहने के लिए कहेंगे I am just calling to say, उसके बाद वो बात जो आप कहना चाहते हैं। हमारा नेक्स्ट स्लाइड है कनेक्टिंग समवन। फ़ोन करने के दौरान आप अक्सर कहते हैं कि थोड़ा सा रुको या एक सेकेंड रुको। इस बात को आप English में कह सकते हैं वन मोमेंट प्लीज़, या फिर आप कह सकते हैं जस्ट अ सेकेंड प्लीज़, या फिर आप कह सकते हैं जस्ट अ मोमेंट प्लीज़। कई बार आपके पास किसी का फ़ोन आता है और कहता है कि उनसे बात कराओ, और आप कहते हैं कि मैं एक बार देखता हूँ या देखती हूँ कि वो अंदर है या नहीं। इस बात को आप English में बोलने के लिए कहेंगे I will see if he is in. अगर आपके पास किसी का फ़ोन आए और कहे कि मुझे मिस्टर राज से बात कराइए, और अगर आप कहना चाहते हैं कि अगर वो होंगे तो ज़रूर मैं उनसे बात कराऊंगा, तो इस बात को आप कह सकते हैं if mister Raj is available. या फिर आप कहते हैं प्लीज़ होल्ड में रहिए, मैं उनसे बात कराता हूँ। इस बात को आप English में कह सकते हैं please hold on, I will get you through him. यदि आप कहना चाहते हैं क्या आप लाइन होल्ड पर रख सकते हैं, इस बात को आप English में कहेंगे could you hold the line please, या फिर आप कह सकते हैं प्लीज़ होल्ड द लाइन। अगर आपको किसी को किसी से बात कराऊंगा ऐसा कहना हो तो आप कह सकते हैं certainly mister Rajesh, I will just put you through. या फिर आप मिस्टर राजेश को कह सकते हैं of course mister Rajesh, I will just see if he is available. अगर आप किसी राज नाम के व्यक्ति को कहना चाहते हैं कि बहुत बहुत धन्यवाद होल्ड करने के लिए, मैं आपको मिस्टर राज से बात करवाता हूं, तो आप इस बात को कह सकते हैं mister Raj thank you for holding, I am just putting you through to mister Raj. या आपको नॉर्मली बोलना है कि मैं बात कराता हूं, तो आप कह सकते हैं I will put you through.
या आप बोल सकते हैं I will connect you, या आप फिर बोल सकते हैं I am connecting you now. हमारा अगला स्लाइड है एक्सप्लेनिंग अब्सेंस का, जिसमें आप जानेंगे कि किसी व्यक्ति के अनुपस्थिति को आप English में कैसे बताएंगे। यदि आपके पास किसी राज नाम के व्यक्ति के लिए फ़ोन आया है और आपको कहना हो कि राज अभी नहीं है, तो आप इस बात को कह सकते हैं I am afraid Mister Raj is not in at the moment. यदि आपके पास किसी के लिए फ़ोन आया है और आप कहना चाहते हैं कि वो अभी मीटिंग में हैं, तो आप कह सकते हैं I am sorry he is in a meeting at the moment. और यदि वो व्यक्ति किसी और नंबर पर बात कर रहा है, इस बात को बताने के लिए आप कह सकते हैं I am afraid he is on another line at the moment. और यदि आपको कहना हो कि वो गुरुवार तक बिजनेस के लिए बाहर हैं, तो आप इस बात को English में कहेंगे I am sorry but Mister Raj is away on business until Thursday. यदि आपके पास कोई रॉन्ग नंबर आता है और आपको कहना हो कि आपने रॉन्ग नंबर लगाया है, तो इस बात को आप English में कहेंगे I am sorry you have dialled a wrong number. यदि आपके ऑफिस में किसी के लिए फ़ोन आता है और आपको कहना है कि वो अभी ऑफिस में नहीं है, तो आप कह सकते हैं he is not in office now. Next slide है leaving a message with someone. यदि आपको कहना हो कि मैं राज बोल रहा हूँ, क्या आपने मुझे फ़ोन करने के लिए कहा था, तो इस बात को आप कह सकते हैं yes it is Raj here, could you ask him to call me when he is available. यदि आपको अपना नंबर किसी को बताना हो तो आप कहेंगे my number is, फिर आपका नंबर। यदि आपको कहना हो कि नहीं सब ठीक है, मैं आपको बाद में कॉल करूंगा, इस बात को आप English में कह सकते हैं no that is okay, I will call back later. अगर आपको कहना हो कि क्या आप उसे बता देंगे कि उसका फ्रेंड राज ने कॉल किया है, इस बात को आप English में बोलेंगे could you tell her that her friend Raj called. अगर आपको कहना हो नहीं बस रहने दो धन्यवाद, तो आप कहेंगे no that's all thank you. यदि आप किसी को फ़ोन पर हेल्प के लिए धन्यवाद बोलना चाहेंगे तो आप बोल सकते हैं thank you very much, you have been very helpful.
हमारा नेक्स्ट स्लाइड है टेकिंग अ मैसेज का। यदि आपको फ़ोन पर कहना हो कि मिस्टर राज बाहर हैं तो आप कहेंगे I am sorry Mister Raj is out. और यदि आपको कहना हो कि राज अभी बिजी हैं तो आप कह सकते हैं I am sorry Mister Raj is busy at the moment. Phone पर अगर आपको पूछना हो कि क्या मैं जान सकता हूं कि आप कौन बोल रहे हैं, इस बात को आप English में कह सकते हैं can I ask who is calling. यदि आपको कहना हो कि क्या आप मुझे मैसेज दे सकते हैं, तो आप इस बात को कहेंगे can I take a message. या फिर आप इसी बात को इस तरह से भी कह सकते हैं would you like to leave a message. यदि आपको कहना हो कि क्या मैं उसे मैसेज दे सकता हूँ, तो आप कहेंगे कैन आई गिव हिम या हर अ मैसेज। कई बार आपके पास कोई फ़ोन आता है पर वहाँ से कोई आवाज़ नहीं आता है, तो आप कहते हैं क्या कोई है जो बात करना चाहता है। इस बात को आप English में कह सकते हैं is there anyone else you would like to speak to. अगर आपको कहना हो कि मैं मिस्टर राज को बता दूंगा कि आपने फ़ोन किया था, इस बात को आप English में कहेंगे I will tell Mister Raj that you called. अगर आपको कहना हो कि क्या आप दो घंटे बाद फिर से कॉल कर सकते हैं, तो आप English में कहेंगे could you call again after two hours. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है problems and making special request. अगर आपको फ़ोन पर कहना हो कि माफ़ करना मैं समझा नहीं, क्या आप दोबारा कहेंगे प्लीज़, तो आप इस बात को English में कह सकते हैं I am sorry I didn't understand, could you repeat that please. और यदि आपको कहना हो कि माफ़ करना मैं अच्छे से सुन नहीं पाया, तो आप कहेंगे I am sorry I can't hear you very well. या फिर आप कह सकते हैं could you speak up a little please. अगर आपको कहना हो कि माफ़ करना आपके पास मेरा गलत नंबर है, तो आप कह सकते हैं I am afraid you have got the wrong number. अगर आप कहना चाहते हैं कि माफ़ करना मेरी English ठीक नहीं है, क्या आप थोड़ा धीरे बोलेंगे, तो आप इस बात को English में कहेंगे sorry my English is not good, could you speak a little slower. कई बार ऐसा होता है कि कोई आपको अपना नाम बताता है पर आपको समझ नहीं आता है। आप कहते हैं कि क्या आप स्पेलिंग बता सकते हैं, तो आप इस बात को English में कह सकते हैं could I ask you to spell your surname for me please.
अगर आपको कहना हो कि क्या आप अपना नाम फिर से बता सकते हैं, तो आप इस बात को कह सकते हैं could I ask you to repeat your name please, या फिर आप कह सकते हैं could you say your name again please. हमारा नेक्स्ट स्लाइड है फिनिशिंग अ कन्वर्सेशन। इस स्लाइड में हम जानेंगे कि आप अपना कन्वर्सेशन किस किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपको कहना हो कि कॉल करने के लिए धन्यवाद, अभी के लिए बाय, तो आप इसे English में कहेंगे thanks for calling, bye for now. अगर आपको कहना हो कि अब मुझे फ़ोन रखना होगा, तो आप कह सकते हैं I need to hang up now. अगर आपको कहना हो कि मैं आपसे बहुत जल्द ही बात करूंगा, अभी के लिए अलविदा, इस बात को आप English में कह सकते हैं I will talk you soon, bye. अगर आपको कहना हो कि कॉल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिस्टर राज, अभी के लिए अलविदा, तो आप इसे English में कह सकते हैं thank you for calling mister Raj, good bye. अगर आपको कहना हो कि कॉल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त, आपका दिन शुभ हो, इस बात को आप English में कह सकते हैं thank you for calling friend, have a nice day. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत और समय लगा है, तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को like ज़रूर कर दें और अपने सारे दोस्तों के साथ share करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं या अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो सबसे पहले इसे Subscribe कर दें और bell icon को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। ओके दोस्तों, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.